कि अधिन कोटनी देर के लिए रहा है हो उनको नाच गाना देरहा है तो पसंद नहीं आ रहा ह ँणको लेंगे तो पार्टी भी ख़राब कर देगा देगे ओंपरकास राजबर जी मैं पहले ये कहना चाहूंगा होते कौन है मुसलमानों को ये बात कहने वाले कि मुसलमान को भारती जन्ता पाटी में चले जाना चाहिए वो आज उनकी खुद ये हैसियत हो गई हो कि नचनियक तरह हर दल में जा जाके नाजगाना दिखा रहे हैं और जिसको नाजगाना पसंद आ रहा है वो उनको उतनी देर के लिए रख ले रहा है और जिसको पसंद नहीं आ रहा है उनको लात्मार के भागा दे रहा है अब वो इस तरीके की प्रलोभन दे रहें कि मुसल्मान आ जाए अरे मुसल्मान तुम कौन हो मुसल्मानों के तुम बाप हो या तुम मालिक हो जो यह बयान दोगे कि मुसल्मानों को आ जाना चाहिए तुम तुम्हारी हैसियत क्या है प्रकास राजवर जी से कहना चाहता हूं कि अपनी वयान को अपनी बात को एक मरियादित भाशा में दीजिए वरना तो क्याना में ठीक नहीं होगा आपको बहुत अच्छी तरीके से हम लोग सबक सिखा देंगे फिर आप खुद क्याना में समझ जाएंगे कि किस हालात में आ बढयन ओच गाना दिखाना यहीं कामू कर रहे हैं कभी उस दल कभी उस दल अभी उन्हों वयान दिया कि मैं जा रहा हूं बस्ता में змहें जीने उससे पहले istä कह दिया कि हम तुमको नहीं लेंगे अधिशी जानती है यह नौटंकी बाज़ आदमी है इस नोटंकी बाच को अगर लेंगे तो पाटी हमारी भी खराब कर देगा जहां जहां गए हैं उसको सत्या नासे किये हैं क्या कर लिए अखलेस यादव के साथ गए थे ना बड़ा बड़ा सपना दिखाये थे मोदी को और हमिस्था को और योगी को लजा के गंगा में डुबो के माट डालेंगे माट डालें वो खुद मर गए और आखरी में अखलेस जी को भी ले जा के डुबो दिया अच्छा हुआ कि ओंपरकास राजबर जी हमारे यहां बहुत कम समय के लिए आये थे और जल्दी चले गए मगर हम लोग का जतने दिन रहे मनुरंजन अच्छे से किये हैं हमें कोई दिक्टत में